नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप KVS PRT 2018 paper के pedagogy यानी कि शिक्षा शास्त्र पार्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। KVS PRT 2018 paper में pedagogy से कुल 20 अंक के प्रश्न पूछे गए थे। अगर आप KVS PRT 2018 के संपूर्ण प्रश्न पत्र के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा के अवसर में समानता की महत्वपूर्ण बाधाएं हैं। ध्यान से समझिएगा, शिक्षा के समान अवसर में कौन सा बाधा है ये हमसे पूछा जा रहा है, यानी प्रश्न निगेटिव सेंस में है तो निगेटिव वाला ही हमारा उत्तर होगा। ठीक है, चलिए पहला विकल्प दिया गया है शिक्षार्थी की आर्थिक स्थिति में अंतर, यानी कि differences in economic states of learner. इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए, एक परिवार बहुत अमीर है जो अपने बच्चे को महंगे से महंगे स्कूल में भेजने के लिए भी तैयार है, और एक परिवार बहुत गरीब है जो कि स्कूल तो छोड़िए उसका दो वक्त का रोटी जुटाना भी मुश्किल हो रहा है। तो निश्चित तौर पर जो वो बहुत गरीब परिवार है वो अपने बच्चे को भी अपने आजीविका जुटाने में ही इंक्लूड कर लेगा, यानी कि उसका पूरा फोकस दो वक्त की रोटी जुटाने पर होगा, ना कि पढ़ाई पर। इस वजह से जो आर्थिक स्थिति होती है वो भी कहीं ना कहीं शिक्षा के समान अवसर में बाधा उत्पन्न करती है। ठीक है, क्योंकि जो बहुत ज़्यादा गरीब है उसका पूरा फोकस दो वक्त की रोटी जुटाने पर होगा, ना कि शिक्षा के क्षेत्र पर। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न करेगी अगर कोई बच्चा बहुत गरीब है तो। ठीक है, यानी आर्थिक स्थिति बाधा उत्पन्न करती है। दूसरा देखिए, जेंडर असमानता यानी लिंग भेद की बात की जा रही है, यानी कि जेंडर डिस्पैरिटीज की बात की जा रही है। तो ये भी विकल्प बिल्कुल एक तरीके से बाधा उत्पन्न करेगी। कैसे, देखिए, पहले के समय में हमारे समाज में इस प्रकार से जेंडर रूढ़िवादिता बनी हुई है कि लड़कियां घर का काम करेंगी। आज भी बहुत दूर दराज इलाकों में, गांव में आप देखेंगे तो लड़कियों को हाई स्कूल के बाद आगे पढ़ाया नहीं जाता है। ऐसी अवधारणा बनी हुई है कि लड़की को तो शादी करके दूसरे के घर जाना है तो इसको पढ़ने की क्या आवश्यकता है। वो अपने बच्चे लड़के को पढ़ा रहे होते हैं लेकिन लड़कियों को नहीं पढ़ा रहे होते। यानी कि कहीं ना कहीं शिक्षा के समान अवसर में जो जेंडर है, जो सामाजिक रूढ़िवादी विचार है जेंडर के प्रति, लिंग के प्रति, वो कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न करती है। लड़कियों को लोग आज भी दूर दराज गांव इलाकों में हाई स्कूल से ज़्यादा नहीं पढ़ाना चाहते हैं, तो ये भी बाधा उत्पन्न करती है शिक्षा के समान अवसर में। ठीक है, तीसरा देखिए, सर्वजनीय विद्यालय प्रणाली। इंग्लिश में देखिए क्या कहा जा रहा है, कॉमन स्कूल सिस्टम। तो कॉमन स्कूल सिस्टम यानी कि सबके लिए स्कूल की बात की जा रही है। अगर सबके लिए स्कूल की बात की जा रही है बिना किसी लिंग भेदभाव के, बिना किसी आर्थिक स्थिति के भेदभाव के, बिना किसी सामाजिक भेदभाव के, तो जब सबके लिए समान है तो ये बाधा उत्पन्न नहीं करेगी बल्कि ये हेल्प करेगी। तो हमसे क्या पूछा गया था, कौन सा बाधा उत्पन्न करेगा, तो ये तो बाधा उत्पन्न करेगा नहीं क्योंकि सबके लिए समान अवसर उपलब्ध कराएगा, यानी अगर स्कूल सबके लिए होगा तो। ठीक है, चौथा देखिए, शैक्षिक संस्थानों के मानकों में अंतर, यानी कि differences in the standards of educational institutions. तो ये भी बात बिल्कुल सही है, शिक्षा के अवसर में समानता की बाधा के सेंस में इसे देखा जा सकता है। कैसे, ध्यान से समझिएगा। एक स्कूल जिसमें रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा कमी है, रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा कमी है, और दूसरा स्कूल बहुत ज़्यादा संपन्न है और उसमें बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, यानी कि एक बच्चे को शिक्षा का समान अवसर नहीं मिल रहा है, उसी बच्चे को अलग अलग टीएलएम से पढ़ाया जा सकता है अगर रिसोर्सेज स्कूल के पास ज़्यादा है, और दूसरे स्कूल के पास अगर रिसोर्सेज कम है तो उसको वो सभी गतिविधियों में शामिल नहीं कराया जा सकता, साथ ही साथ वो सभी टीएलएम नहीं दिखाए जा सकते, शैक्षणिक भ्रमण पर नहीं ले जा सकता, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज की कमी है, पैसे की कमी है। यानी कि शैक्षिक संस्थानों के मानकों में अंतर भी कहीं ना कहीं शिक्षा के समान अवसर में महत्वपूर्ण बाधा के तौर पर देखा जा सकता है, यानी ये भी हमारा उत्तर होगा। तो हमारा उत्तर क्या बना, ए, बी और डी। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर 3 में बात की गई है ए, बी, डी, इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक और संवेगात्मक रूप से परिपक्व व्यक्ति का गुण नहीं है? निगेटिव सेंस में हमसे प्रश्न पूछा गया, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। यानी कि सामाजिक और संवेगात्मक रूप से परिपक्व, मैच्योर कौन सा पर्सन का गुण नहीं है, ये हमसे पूछा जा रहा है। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं, वह विनोद प्रिय होता है और जीवन के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण रखता है। तो ये तो बिल्कुल सही बात है, ये सामाजिक और संवेगात्मक तौर पर परिपक्व व्यक्ति का गुण है। देखिए, संवेगात्मक तौर पर परिपक्व कहने का मतलब कि अपने इमोशंस को कंट्रोल कर पा रहा है, जैसे कि दुख की कंडीशन में बहुत ज़्यादा एकदम होपलेस नहीं हो जा रहा है और सुख के कंडीशन में बहुत ज़्यादा आसमान के यानी कि झाड़ पर नहीं चढ़ जा रहा है, यानी कि वो बिल्कुल एक बैलेंस व्यक्ति है, बैलेंस पर्सन है, जो कि संवेगात्मक तौर पर और सामाजिक तौर पर बिल्कुल बैलेंस्ड है। कैसे? मैच्योर होने की वजह से, ठीक है। तो ये उसका गुण है। और प्रश्न में हमसे पूछा गया था कि कौन सा गुण नहीं है, तो ये वाला तो उत्तर होगा नहीं क्योंकि ये उसका प्रॉपर्टी हो गया, तो चौथा विकल्प गलत हो जाएगा क्योंकि प्रश्न निगेटिव सेंस में पूछा गया था, ठीक है। तीसरा देखिए, वह संवेगात्मक तनाव की स्थिति में संयम बनाए रखने में समर्थ होता है। वही मैं बात कर रहा था कि दुख की स्थिति में बहुत ज़्यादा पैनिक ना हो जाए, तो ये जो संवेगात्मक रूप से परिपक्व होगा, मैच्योर होगा, उसकी प्रॉपर्टी होगी, ठीक है। तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि कौन सा प्रॉपर्टी नहीं है वो पूछा गया था। दूसरा देखिए, वह दुश्चिंता एवं अंतर्द्वंद से अपेक्षाकृत मुक्त होता है। दुश्चिंता का मतलब क्या हुआ कि जो चीज हमारे कंट्रोल में नहीं है, जो चीज हमारे कंट्रोल में नहीं है, हमारा उस पर कंट्रोल ही नहीं है, उसी को लेकर के हम लोग बार बार परेशान हैं। जैसे कि मान लीजिए कि किसी का परिवार में, भगवान ना कैसा करे ऐसा हो, लेकिन किसी का अगर परिवार में डेथ हो गया तो ये क्या है, उस पर हमारा कंट्रोल नहीं है। ये प्रकृति का नियम है कि जो आया है वो एक ना एक दिन जाएगा। अब इसी को लेकर के हम लोग जिस पर हमारा कंट्रोल नहीं है उसको लेकर के नहीं नहीं वो कैसे एक्सपायर हो गए, कैसे ये खत्म हो गए, ये सभी चीज़ें, मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, ये सभी चीज़, ये दुश्चिंता का कारण है। ये दुश्चिंता होता है यानी जिस पर हमारा कंट्रोल नहीं होता है उसको लेकर के हम लोग परेशान रहते हैं। तो ये विकल्प कह रहा है कि वह दुश्चिंता और अंतर्द्वंद से अपेक्षाकृत मुक्त होता है, यानी कि फालतू के इस प्रकार के टेंशन नहीं लेता है। कहने का मतलब कि वो चीज़ों को एक्सेप्ट करता है कि हाँ ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि जो दुनिया में आया है वो एक ना एक दिन जाएगा। तो जाहिर सी बात है ये संवेगात्मक रूप से और सामाजिक रूप से परिपक्व व्यक्ति का गुण है, प्रॉपर्टी है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। ठीक है, एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 1 देखिए, वह सामाजिक अपेक्षाओं पर खड़ा उतरना अपना प्रमुख लक्ष्य बनाता है। ये विकल्प निगेटिव है और चूंकि निगेटिव ही हमसे पूछा गया था तो यही हमारा उत्तर होगा। कैसे, इसको समझिए। देखिए समाज में, हमारे समाज में बहुत सारे लोग हैं जो हमारे ऊपर अपनी इच्छाओं को थोपना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपके, जैसे आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे होंगे तो आपके आसपास में बहुत सारे लोग होंगे, आपसे लगातार पूछते होंगे कि अब आपने ग्रेजुएशन कर लिया, आप क्या कर रहे हैं, आपको 50 तरीके के सलाह दे रहे होते हैं। तो आप क्या करते हैं कि दूसरों के सलाह को एक्सेप्ट करने के बजाय अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाते हैं कि नहीं, मैं जिस डायरेक्शन में बढ़ रहा हूं उसी डायरेक्शन में मुझे सक्सेस होना है। और दूसरे लोग हमें क्या करते हैं, दूसरे लोग हमें एक तरीके से अपनी इच्छाओं को हमारे ऊपर थोप रहे होते हैं कि नहीं आप ये भी कोर्स कर लो, ये भी कोर्स कर लो, इसके बाद से आप कहीं बाहर जाकर के कमाओ। तो ये क्या है, जब हम लोग दूसरों की इच्छाओं के अनुसार अनुरूप कार्य करने लगते हैं तो ये हमारे सामाजिक और संवेगात्मक परिपक्व होने का गुण नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग मैच्योर होते सामाजिक और संवेगात्मक तौर पर तो निश्चित तौर पर अपने अंदर कॉन्फिडेंस रहता कि हाँ मैं जो करना चाहता हूं मैं उसी को करूंगा। समाज के द्वारा दबाव डालने पर हम उसको एक तरीके से अपना लक्ष्य नहीं बनाएंगे, यानी कि ये परिपक्व व्यक्ति का गुण नहीं है और यही हमसे पूछा गया था। तो ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, समस्या समाधान के द्वारा अध्यापन में निम्न में से कौन शिक्षक की भूमिका के रूप में सामने नहीं आता है। देखिए इसी प्रकार से प्रश्न को सॉल्व करने की सबसे अच्छी विधि है कि जो जो मेन पॉइंट्स हैं उसको आप हाईलाइट करिए, अंडरलाइन करिए, और यहां पर विशेष तौर पर आपको यह देखना है कि प्रश्न पॉजिटिव सेंस में या निगेटिव सेंस में। देखिए नहीं पूछा गया यानी निगेटिव सेंस में, तो कई बार क्या होता है हम लोग हड़बड़ी में नहीं को इग्नोर कर देते हैं और पॉजिटिव वाला देखते हैं और उसको तुरंत टिक मार करके आगे बढ़ जाते हैं और हमारा उत्तर गलत हो जाता है। तो जब भी आपको प्रश्न निगेटिव सेंस में दिखे तो तुरंत आपको नहीं वाले को हाईलाइट कर देना है, ताकि आपको जब उत्तर चुन रहे हो तो आपको ये चीजें रिमाइंड बार बार करती रहे कि हमें निगेटिव वाला विकल्प को चुनना है। ठीक है, चलिए इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। प्रश्न में बेसिकली हमसे ये पूछा जा रहा है कि शिक्षक का निम्न में से क्या रोल नहीं होना चाहिए एक समस्या का समाधान कराने के दौरान। ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि कक्षा में भय मुक्त वातावरण का निर्माण करना, ये तो बात बिल्कुल सही है। बच्चों में अगर डर नहीं होगा तो निश्चित तौर पर वो अर्थपूर्ण तरीके से सीख पाएंगे, तो ये तो प्रॉपर्टी होनी चाहिए ना, मतलब शिक्षक का भूमिका के तौर पर यह होना चाहिए। तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि प्रश्न में पूछा गया था कि कौन सा शिक्षक की भूमिका नहीं होनी चाहिए, तो ये तो होनी चाहिए, तो हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, समस्या के समुचित समाधान प्राप्त करने में विद्यार्थियों की सहायता करना, यानी कि बच्चों की हेल्प करने की बात की जा रही है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। ले वाइगोत्स्की जो कि संरचनात्मक संरचनावादी के सबसे बड़े, रचनावादी के सबसे बड़े समर्थकों में से एक माने जाते थे। उनका ये कहना था कि बच्चे को एक तरीके से ZPD दिया जाता है, यानी कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, यानी कि स्कैफोल्डिंग के भी माध्यम से उनको संकेत देकर के बार बार इशारे के माध्यम से उसको हेल्प किया जाता है, यानी कि बच्चे को समस्या समाधान करने में टीचर हेल्प करेगा। ये भी बिल्कुल पॉजिटिव सेंस में, और चूंकि प्रश्न हमसे निगेटिव पूछा गया था तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, समस्या को समझने, परिभाषित करने तथा कहने में विद्यार्थियों की सहायता करना, बिल्कुल सही बात है। देखिए, प्रश्न को सॉल्व बच्चा कब कर पाएगा? जब प्रश्न को समझेगा, समस्या को समझेगा, और समस्या को सही तरीके से रिप्रेजेंट करने का काम किसका होता है? वो टीचर का होता है। टीचर समस्या को इस प्रकार से रिप्रेजेंट करे ताकि बच्चे को केवल अब उसका सॉल्यूशन निकालना रहे। अब बच्चा उसी में कंफ्यूज है कि आखिर प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है, बच्चे को प्रश्न समझ में ही नहीं आ रहा है तो उसका समाधान कैसे निकालेगा। यानी प्रश्न जो होगा वो टीचर का काम है कि बिल्कुल स्पष्ट तरीके से समस्या को समझाए, उसको परिभाषित करे और कहने में बच्चों की मदद करे। तो ये भी बात बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव पूछा गया था। एक ही विकल्प बचा, अब आपको विचार करने की आवश्यकता ही नहीं है। समस्या की स्थिति का निर्माण करना, अंग्रेजी में देख लीजिए क्रिएटिंग the problem situation, यानी कि ये कहा जा रहा है कि जो सिचुएशन है, जो परिस्थिति है, जो माहौल है, उसको प्रॉब्लमेटिक बनाने की बात की जा रही है, यानी कि समस्या वाला पूरा सिचुएशन बनाने की बात की जा रही है। तो ये विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि शिक्षक का काम ये होगा कि जो माहौल है उसको थोड़ा सा सहज बनाया जाए, बच्चों के कंफर्टेबल बनाया जाए बच्चों के लिए, और ये प्रॉब्लमेटिक बनाने की बात कर रहा था, इस वजह से निगेटिव है। और चूंकि निगेटिव सेंस में ही हमसे पूछा गया था, विकल्प नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, व्यक्तिगत शिक्षा योजना IEP, जिसे अंग्रेजी में इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान कहते हैं, निम्न में से किस विचार पर आधारित नहीं है। फिर से हमसे नहीं पूछा गया है, निगेटिव सेंस में पूछा गया है, यानी कि कौन सा जो IEP है वो किस विचार पर आधारित नहीं है, वो हमसे पूछा जा रहा है। देखिए, व्यक्तिगत शिक्षा योजना की बात कब की जाती है? जब जैसे मान लीजिए आज हम लोग समावेशी कक्षा की बात कर रहे हैं, यानी प्रत्येक बच्चा चाहे किसी भी अक्षमता से क्यों ना जूझ रहा हो, किसी भी शारीरिक अक्षमता से क्यों ना जूझ रहा हो, किसी भी अधिगम विकार से क्यों ना जूझ रहा हो, सबको एक ही कक्षा में एक साथ लेकर के पढ़ाने की बात की जाती है। लेकिन सबके लिए अलग अलग आवश्यकता है। जो बच्चा देख नहीं सकता उसके लिए ब्रेल लिपि की आवश्यकता है, जो सुन नहीं सकता उसके लिए विजुअल क्लिप्स की आवश्यकता है, जो बोल नहीं सकता और सुन नहीं सकता उसके लिए साइन लैंग्वेज की आवश्यकता है। तो प्रत्येक बच्चे के लिए इंडिविजुअली उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। और यही हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि व्यक्तिगत शिक्षा योजना किस विचार पर आधारित नहीं है। ठीक है, चलिए इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया शिक्षार्थी की वर्तमान विशेषताएं, तो ये तो बात बिल्कुल सही है, current strength of the learners की बात की जा रही है। यानी कि देखिए, समावेशी कक्षा में हम लोग एक दूसरे का कंपटीशन नहीं करा सकते क्योंकि प्रत्येक बच्चे की आवश्यकता अलग है और इस हिसाब से एक मानक पर हम किसी का कंपटीशन करा ही नहीं सकते। अब मान लीजिए कोई बच्चा सुन नहीं सकता तो उसकी मौखिक परीक्षा नहीं ली जा सकती, कोई बच्चा देख नहीं सकता तो उसकी लिखित परीक्षा नहीं ली जा सकती। यानी कि ये कैसे प्रैक्टिकली पॉसिबल होगा कि एक ही मानक पर सबका एक तरीके से आकलन किया जाए, यानी कि प्रत्येक बच्चे की जो वर्तमान विशेषता है, वर्तमान में वो उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसकी शक्ति क्या है, उसको एज ए टीचर हमें पहचानना होगा और पहचान करके फिर उसका ही खुद से कंपटीशन होना चाहिए, उस बच्चे का पर्टिकुलर अपने से ही कंपटीशन होना चाहिए कि आज बच्चे का स्ट्रेंथ क्या है, और जब टीचर ने पढ़ा लिया कोई कॉन्सेप्ट तो उसके बाद बच्चे का स्ट्रेंथ क्या हुआ, यानी कि उसका लेवल क्या हुआ, क्या उसमें कुछ आगे प्रोग्रेस हुआ अथवा नहीं। तो ये निश्चित तौर पर व्यक्तिगत योजना की बात कर रहा है। क्यों? क्योंकि प्रत्येक बच्चे का इंडिविजुअल, यहां पर देखिए शिक्षार्थी की बात की गई थी, कक्षा की बात नहीं की गई थी, तो प्रत्येक बच्चा इंडिविजुअली उसका जो प्रेजेंट स्ट्रेंथ होगा उसकी बात की जा रही है। तो ये एक तरीके से व्यक्तिगत शिक्षा योजना पर आधारित है। ठीक है, तो हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे नहीं वाला पूछा गया था। दूसरा देखिए, प्राप्त किए जाने वाले व्यक्तिगत लक्ष्य, बिल्कुल सही बात है। अब देखिए प्रत्येक बच्चे का लक्ष्य अलग हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए कोई बहुत प्रतिभाशाली बालक है तो उसका लक्ष्य अलग है, उसका लक्ष्य ये है कि उसके लिए उसी हिसाब से चुनौतीपूर्ण उसको टास्क दिए जाए। और कोई बच्चा अधिगम विकार से जुड़ जाए, जो कि डिसलेक्सिया से जुड़ जाए, जो कि वर्णों को अक्षरों को समझ ही नहीं पा रहा है, पढ़ ही नहीं पा रहा है, तो क्या आप उसको चुनौतीपूर्ण कार्य देंगे? नहीं। उसका टारगेट ये है कि पहले वो कम से कम कंफर्टेबल हो चीज़ों को पढ़ने के संदर्भ में, तो उसका टारगेट है चीज़ों को पढ़ना, उसको सिखाना लक्ष्य है। लेकिन जो बहुत प्रतिभाशाली है उसका टारगेट क्या होना चाहिए, उसका लक्ष्य क्या होना चाहिए एज ए टीचर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, उसका लक्ष्य ये होना चाहिए कि बच्चे को और ज्यादा चुनौतीपूर्ण कार्य दिया जाए ताकि बच्चा और ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाए। ठीक है, तो ये बात बिल्कुल पॉजिटिव है कि प्रत्येक बच्चे का जो व्यक्तिगत लक्ष्य होता है वो अलग अलग होता है, और ये भी कहीं ना कहीं व्यक्तिगत शिक्षा के योजना पर आधारित होता है क्योंकि इंडिविजुअली सबका टारगेट डिसाइड करने की बात की जा रही है। तो ये भी विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, सहकारी अधिगम कार्यनीति का उपयोग, इसे इंग्लिश में देखिए use of cooperative learning strategy, यानी एक दूसरे की मदद करते हुए शिक्षा देने की बात की जा रही है। तो ये भी बात बिल्कुल सही है। अब जैसे मान लीजिए समावेशी कक्षा में हम लोग देखते हैं कि कोई शारीरिक रूप से अगर अक्षम है, कोई दिव्यांग बालक है जो मूव नहीं कर सकता, और कक्षा में और सभी बालक मूव कर सकते हैं जो कि दिव्यांग नहीं है, तो कई बार क्या होता है कि लोग उसका मजाक उड़ाने लगते हैं, दूसरे बच्चे उस पर हंसने लगते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए, बल्कि कोऑपरेटिव लर्निंग होनी चाहिए, यानी प्रत्येक बच्चा उसका मदद करे उसको भी सीखने के संदर्भ में। तो ये भी बात बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर इंडिविजुअल की बात की जा रही है, पर्टिकुलर उस बच्चे को जिसको दिव्यांगता है उसको सपोर्ट करने की बात की जा रही है, वो एक इंडिविजुअल के तौर पर देखा जाएगा, इसलिए ये व्यक्तिगत शिक्षा योजना से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है और उस पर आधारित है। तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 4 देखिए, योग्यता आधारित समूहीकरण के आधार पर विद्यार्थियों का श्रेणीकरण करना। देखिए आपको सोचना ही नहीं था कुछ, यहां पर समूहीकरण दिख गया ना आपको, ग्रुप की बात की जा रही है यहां पर, और यहां पर हमसे प्रश्न व्यक्तिगत शिक्षा योजना पर पूछा गया है, तो यहां पर चूंकि इंडिविजुअल की बात नहीं है, ये ग्रुप की बात है। और वैसे भी मैं आपको बता चुका हूं, अगर आप सीटेट वाले प्रीवियस पेपर को मेरे देखे होंगे तो मैंने आपको कई बार बताया कि जहां पर भी योग्यता के आधार योग्यता के आधार पर बांटने की बात की जा रही है, ग्रुपिंग करने की बात की जा रही है एबिलिटी के आधार पर, तो वो विकल्प हमेशा निगेटिव होता है। और चूंकि प्रश्न हमसे निगेटिव सेंस में ही पूछा गया, विकल्प नंबर 4 बिल्कुल अप्रोप्रिएट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे की भाषा समर्थता के विकास पर विद्यालय का प्रमुख सरोकार नहीं है। फिर से हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया। एक बार इंग्लिश में मैं आपको बता देता हूं, what is not a major concern of the school on the development of children's language competence. यानी कि देखिए प्रश्न हमसे भाषा के आधार पर पूछा गया, भाषा, बच्चे की जो भाषा होती है, ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। देखिए पहला दिया गया उच्चारण और साक्षरता संबंधी विषय, बिल्कुल सही बात है, बच्चा किसी भी शब्द को सही तरीके से उच्चारित करे, ये एज ए स्कूल, देखिए यहां पर क्या बोला गया था, विद्यालय की सरोकार यानी विद्यालय की जिम्मेदारी, आप समझ लीजिए कि कौन सा विद्यालय की जिम्मेदारी नहीं है, ये हमसे बोला गया था, ठीक है, भाषा के संदर्भ में, केवल भाषा के संदर्भ के, भाषा के एस्पेक्ट में पूछा गया है। तो देखिए एक विद्यालय की जिम्मेदारी ये जरूर होती है कि बच्चा अगर प्रोनाउंसिएट कुछ भी कर रहा है, शब्दों को, वर्णों को उच्चारित कर रहा है, तो वो सही से उच्चारण कर पाए। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है बीएड बीटीसी में कि बच्चे को सबसे पहले टीचर सही से प्रोनाउंसिएट करके बताते हैं और उसके बाद से बच्चे उनका अनुकरण करते करते सही उच्चारण बोलना सीखते हैं। तो ये विद्यालय की जिम्मेदारी है, तो हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे पूछा गया था कि कौन सा विद्यालय की जिम्मेदारी या फिर सरोकार नहीं है। दूसरा देखिए, शब्द भंडार का परिमाण बढ़ाना यानी कि वोकैबुलरी बढ़ाने की बात की जा रही है। जाहिर सी बात है बच्चे विद्यालय में जाकर के औपचारिक भाषा के अंतर्गत कई नई नई शब्दों को सीख रहे होते हैं, बुक्स के माध्यम से, एक दूसरे से इंटरेक्शन करने के माध्यम से। तो निश्चित तौर पर यह विद्यालय की जिम्मेदारी है कि बच्चों के वोकैबुलरी लेवल को बढ़ाया जाए। तो ये भी विकल्प बिल्कुल निगेटिव हो जाएगा, मतलब पॉजिटिव है लेकिन प्रश्न निगेटिव में पूछा गया था, इस उस सेंस में ये गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए तीसरा देखिए, भाषा उपयोग तथा निर्माण की क्षमता, बिल्कुल सही बात है। देखिए बच्चा जो फर्स्ट लैंग्वेज है, जो मदर टंग है, वो तो अपने परिवार के सदस्यों से संपर्क में आने से वो सीख गया था, लैंग्वेज को एक्वसाइज किया था, एक्वासीजन किया था, भाषा अर्जित किया था। लेकिन जो सेकंड लैंग्वेज है या फिर थर्ड लैंग्वेज है, जो टारगेट लैंग्वेज है, वो बच्चा औपचारिक विधि से विद्यालय में सीख रहा होता है। तो बच्चा उस लैंग्वेज में अपने आप को एक्सप्रेस कर पाए, यानी उस भाषा का प्रयोग कर पाए कम्युनिकेट करने में, तो यही बोला जा रहा है ये कॉलेज की जिम्मेदारी है, स्कूल की जिम्मेदारी है, और इस वजह से ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर 4। देखिए सोचना, सोचने की बात आ गई। देखिए हमसे प्रश्न किसके सेंस में पूछा गया था, भाषा के सेंस में, और जो सोचना होता है, जो थिंकिंग होता है, वो भाषा से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है। क्यों रिलेटेड नहीं है? क्योंकि अगर मान लीजिए मैं हिंदी भाषा केवल जान रहा हूं और आप केवल अंग्रेजी भाषा जान रहे हैं, तो आप थिंकिंग भी कर पाएंगे, मैं भी थिंकिंग कर पाऊंगा। सोचने में भाषा का कोई भी रोल नहीं है। जैसे कि आप ऐसे समझिए ना, मान लीजिए कि चाइना वाला कोई बंदा है, मैं चाइनीज लैंग्वेज नहीं जानता हूं, लेकिन वो भी अपने लैंग्वेज में थिंकिंग कर रहे होंगे और मैं भी हिंदी लैंग्वेज में थिंकिंग कर रहा हूं। यानी कि सोचने का भाषा से कोई रिलेटेड नहीं है, कोई मतलब नहीं है, कोई उसका सरोकार नहीं है। और इस वजह से चूंकि प्रश्न हमसे भाषा के सेंस में पूछा गया था, यह विकल्प निगेटिव है, सोचना और दूसरों के साथ संवाद करना। देखिए दूसरों के साथ संवाद करना निश्चित तौर पर ये वाला जो भाषा का उपयोग है उसके अंतर्गत ही आ चुका है। और यहाँ पर मैं बता दूं कि जो दूसरों के साथ संवाद करना है ये सामाजिक एस्पेक्ट है, ना कि विद्यालय का एस्पेक्ट है। और विद्यालय के सेंस में हमसे पूछा गया था, तो ये सोचना जो है वो भाषा के संदर्भ में निगेटिव सेंस में, और चूंकि निगेटिव सेंस में हमसे पूछा गया था, विकल्प नंबर 4 बिल्कुल अप्रोप्रिएट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आरंभ के प्रारंभिक वर्षों अर्थात कक्षा 4 तक गणित के अधिगम हेतु किस प्रकार के प्रयास किए जाने आवश्यक हैं। ध्यान से समझिएगा, प्राइमरी स्तर के बच्चों को ध्यान में रख करके आपको उत्तर देना है क्योंकि कक्षा 4 तक की बात की गई है। ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि कक्षा विद्यालय जाने में नियमितता सुनिश्चित करना, यानी कि रेगुलर अटेंडिंग, यानी बच्चे रोज स्कूल आ रहे हैं ये कहा जा रहा है। तो केवल बच्चे स्कूल आ रहे हैं लेकिन कुछ नया नहीं सीख पा रहे हैं, तो केवल आने मात्र से बच्चे में गणित के प्रति, गणित के लिए एक तरीके से उसको गणित के लिए कंफर्टेबल नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि ये भी तो हो सकता है ना बच्चे रोज स्कूल आ रहे हो लेकिन वो पढ़ ही नहीं रहे हैं, उनका ध्यान ही नहीं पढ़ाई में, तो उस कंडीशन में केवल आना अप्रोप्रिएट नहीं है। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, पाठ्यक्रम सक्षमताओं कौशलों को पूरा करना। यहां पर देखिए कंप्लीटिंग the course, यानी कि कोर्स को कंप्लीट करने की बात की जा रही है। तो कोर्स को तो आप देखते होंगे कि आपके विद्यालय में या फिर आपके कॉलेज में कई ऐसे टीचर्स होंगे जो कि केवल आते होंगे, आपको लेक्चर देते होंगे या फिर नोट्स बना देते होंगे, लिखवा देते होंगे, टॉपिक को समझाना उनका मकसद नहीं होता है। तो वो क्या है कि आप कोर्स को कंप्लीट करके करेंगे क्या जब बच्चे को उस कॉन्सेप्ट के बारे में समझ में ही नहीं आया। तो ये भी विकल्प निगेटिव है। कोर्स को पूरा करना कभी भी टारगेट नहीं होता है। टारगेट एज ए टीचर हमारा ये होता है कि बच्चे को वो कॉन्सेप्ट बेहतर ढंग से, अर्थपूर्ण ढंग से समझ में आए। ठीक है, तो कोर्स पूरा करना हमेशा निगेटिव होता है, हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए, अधिगम कठिनाइयों का निदान करना। अब देखिए बच्चा प्राइमरी स्तर पर है, अब बच्चे को गणित के बारे में बेसिक से पढ़ाना है। जब बच्चा पहली बार प्राइमरी में गया और अंकों के बारे में वो नहीं जानता है तो कठिनाई तो तब आएगी ना जब बच्चे उसको जानते रहेंगे। बच्चे को अभी स्टार्टिंग लेवल से सिखाना है, तो कठिनाई तो तब आएगी जब बच्चे उसको थोड़ा बहुत सीखेंगे, सीखने के बाद से उनका डिफिकल्टी लेवल आएगा, ये सभी चीज़ें आएंगी। यानी बच्चा अभी बिल्कुल प्राइमरी स्टेज पे है, अभी बिल्कुल कोरा कागज है, उसको आपको अंकों के बारे में बताना है। तो अंकों के बारे में बताने के बाद जब आप बता लेंगे और उसके बाद से जब एक कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाएगा उसके बाद कठिनाइयाँ आएंगी और ये सभी चीज़ें आएंगी। ठीक है, तो ये भी हमारा निगेटिव होगा क्योंकि ये स्टार्टिंग एज में नहीं आएगा बल्कि एक कॉन्सेप्ट पढ़ाने के बाद आएगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 2 देखिए, संवर्धित कार्यक्रम प्रदान करना। देखिए प्रोवाइडिंग इनरिच प्रोग्राम्स। इनरिचमेंट क्या होता है, देखिए आप लोगों ने प्रिंट इनरिचमेंट एनवायरनमेंट पढ़ा होगा। इसमें क्या होता है कि बच्चे के प्राइमरी स्कूल में आप जाएंगे तो उसमें क्या होता है कि दीवारों पर विभिन्न प्रकार के कार्टून्स, अल्फ़ाबेट्स, नंबर्स लिखे होते हैं। जैसे कि देखिए एक बिल्ली का चित्र बना होगा और उसके आगे एक लिखा होगा। इसी प्रकार से दो बिल्ली का चित्र बना होगा और उसके आगे दो लिखा होगा। अब देखिए बच्चे को गणित से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया था, तो बच्चे को स्टार्टिंग में गिनती सिखाई जा रही है। कैसे?
उसके दीवार पर एक बिल्ली का चित्र बना था, उसके आगे एक लिखा था, और दो बिल्ली का चित्र बना था, उसके आगे दो लिखा था। एनसीएफ 2005 बच्चों को परिवेश से जोड़ करके शिक्षा देने की बात करता है। परिवेश यानी बच्चे का पर्यावरण। बच्चा अपने पर्यावरण में भले ही स्कूल नहीं गया लेकिन कभी ना कभी उसने बिल्ली जरूर देखा होगा, क्योंकि प्राइमरी में बच्चा कब जाएगा, जब 6 साल का होगा, और 6 साल तक वो कभी ना कभी बिल्ली जरूर देखा होगा अपने परिवेश में, यानी उसके परिवेश से जोड़ करके उसको अंकों की जानकारी दी जा रही है। तो ये एनसीएफ के अनुसार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और इसे ही प्रिंट रिच एनवायरनमेंट बोलते हैं, यानी बच्चे के विद्यालय के दीवारों पर कक्षा में विभिन्न प्रकार के इस प्रकार के अंकों के बारे में जानकारी देने के लिए विभिन्न प्रकार के कार्टून्स, विभिन्न प्रकार के परिवेश से जुड़े हुए वस्तुओं का चित्र बना होता है और उससे कोरिलेट करके बच्चे को अंक या फिर गिनती सिखाई जाती है। तो ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर की सहायता से अधिगम की विधि नहीं है। फिर से हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया, यानी कि which of the following is not a mode of computer assisted learning, यानी कि कौन सा कंप्यूटर की सहायता से नहीं किया जा सकता वो हमसे पूछा जा रहा है। पहला दिया गया है ट्यूटोरियल, तो ये तो बिल्कुल पॉजिटिव है, कंप्यूटर की सहायता से ट्यूटोरियल हो सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे पूछा गया था कि कौन सा कंप्यूटर की सहायता से अधिगम की विधि नहीं है, ठीक है। उसके बाद से देखिए दूसरा दिया गया है कवायद और अभ्यास सत्र यानी ड्रिल और प्रैक्टिस सेशन, तो बिल्कुल सही बात है, एक ही लेक्चर को आप कंप्यूटर पर बार बार रिपीट करके देख सकते हैं। बार बार रिपीट करके देखना क्या हुआ, ये प्रैक्टिस कर रहे हैं आप और ड्रिल कर रहे हैं, एक ही चीज को बार बार रिपीट कर रहे हैं मशीन की तरह, तो ये क्या हो जाएगा, ये कंप्यूटर की मदद से की जा सकती है, तो ये भी विकल्प हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए आंकड़ों की व्याख्या और निष्कर्ष निकालना। निश्चित तौर पर आप लोग देखिए डेटा इंटरप्रिटेशन की बात की गई और ड्राइंग कंक्लूजन, आप लोग एक्सेल पर कभी ना कभी काम किए होंगे, तो एक्सेल में क्या होता है, हम लोग आंकड़े जो हैं उसको एनालाइज करके किसी रिजल्ट पर पहुंच रहे होते हैं, ठीक है। तो ये निश्चित तौर पर कंप्यूटर से पॉसिबल है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर 3 प्रतिरूपण, जिसे अंग्रेजी में मॉडलिंग कहते हैं, तो ये कंप्यूटर के द्वारा नहीं पॉसिबल है। कैसे, देखिए मॉडलिंग में क्या होता है कि जैसे आप लोग रोल मॉडल अपने समाज से उदाहरण दे रहे होते हैं कि आप लोग को गांधी जी का अनुकरण करना चाहिए कि कोई भी मतलब बिल्कुल आप हिंसा के समर्थक ना हो, अहिंसा को अपनाएं, तो क्या है ये रोल मॉडल है। तो ये हम लोग समाज से इसका उदाहरण लेते हैं, तो ये इसमें कंप्यूटर की कोई भी आवश्यकता नहीं है और कंप्यूटर विधि के तौर पर मॉडलिंग नहीं देखी जाती है, क्योंकि समाज में जो कुछ ऊंचा स्थान प्राप्त कर चुके हैं हम लोग उनका उदाहरण देकर के बच्चों में वो गुण लाने के लिए प्रेरित करते हैं, यानी समाज से उदाहरण लेते हैं, कंप्यूटर का इसमें कोई भी रोल नहीं है। और यही हमसे पूछा गया था कि कंप्यूटर की सहायता से अधिगम की विधि नहीं है, तो ऑप्शन नंबर 3 प्रतिरूपण यानी कि मॉडलिंग, ये कंप्यूटर की सहायता से अधिगम की विधि नहीं होगी। विकल्प नंबर 3 बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था किसी विद्यालय पाठ्यक्रम की सर्वाधिक सटीक परिभाषा है। इंग्लिश में देख लीजिए, school curriculum can be best defined as. School curriculum की बात की गई है, करिकुलम को हिंदी में पाठ्यचर्या बोलते हैं, ठीक है।
तो यहां पर देख लीजिए करिकुलम का पार्ट क्या होता है। करिकुलम मतलब कि जो बच्चे शैक्षणिक गतिविधि करेंगे वो तो शामिल होगा ही होगा, इसके अलावा जो खेल कूद बच्चे करते हैं, इसके अलावा जो शैक्षणिक भ्रमण होता है, वो सब कुछ स्कूल करिकुलम के अंतर्गत आएगा। यानी कि शिक्षा के अलावा सभी गतिविधियां जो बच्चों के शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक विकास में महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार से हो, वो सब कुछ करिकुलम के अंतर्गत आता है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया है पाठ्यक्रम की पूर्ण सारणी। पाठ्यक्रम यानी कि जो आपका सिलेबस होता है सिर्फ उसकी बात कर रहा है, सिलेबस के बाहर सिलेबस, वो भी किताबी जो सिलेबस होता है, जो किताब में सिलेबस दिया गया है सिर्फ उसकी बात कर रहा है। तो इसके अलावा जो बच्चे खेल कूद कर रहे हैं, गतिविधियां कर रहे हैं, वो सब भी करिकुलम का पार्ट है। तो ये संकुचित है, हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि ये केवल पाठ्यक्रम यानी किताब तक सीमित रहने की बात कर रहा था। दूसरा देखिए, विद्यार्थियों के क्रियाकलाप में वृद्धि लाने हेतु प्रयोग किए जाने वाले सभी सामग्री। तो ये केवल मटेरियल्स तक एक तरीके से देखिए यहां पर all the materials used for further pupils activities, तो केवल ये मटेरियल तक संकुचित है, केवल सामग्री तक संकुचित है, केवल क्रियाकलाप तक संकुचित है। तो इसमें जो बच्चे शैक्षणिक कार्य कर रहे हैं वो इंक्लूड नहीं किया गया, शैक्षणिक भ्रमण इंक्लूड नहीं किया गया, तो ये भी संकुचित हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, शिक्षार्थियों को दिए जाने वाले ज्ञान का कुल योग, ये केवल संज्ञानात्मक ज्ञान की बात कर रहा है, केवल नॉलेज की बात कर रहा है, जबकि इसमें खेल भी शामिल होना चाहिए, शैक्षणिक भ्रमण भी शामिल होना चाहिए और वो सभी गतिविधियां भी होनी चाहिए जो कि विद्यालय में कराई जाती हैं। तो ये भी संकुचित हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 3 देखिए, विद्यालय में संगठित अनुभवों का पूर्ण सेट, यानी कि a complete set of organised experience in the school, यानी बच्चे कुछ भी अनुभव कक्षा में कर रहे हैं, कुछ भी अनुभव, चाहे वो खेल रहे हैं तो भी उनको एक्सपीरियंस हो रहा है, चाहे वो कोई शैक्षणिक भ्रमण कर रहे हैं तो भी उनको अनुभव प्राप्त हो रहा है, चाहे वो पढ़ रहे हैं तो भी अनुभव प्राप्त हो रहा है, कि कोई गतिविधि कर रहे हैं तो भी अनुभव प्राप्त हो रहा है, यानी किसी भी प्रकार का अनुभव, बच्चे का किसी भी प्रकार का अनुभव। और देखिए विद्यालय में संगठित अनुभव का पूर्ण सेट, ये होता है विद्यालय का पाठ्यक्रम या फिर स्कूल करिकुलम। तो ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बहुस्तरीय स्थिति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विषय है। अंग्रेजी में देख लीजिए, the most important issue of multi level situation is. चलिए बहुस्तरीय बात की गई है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। बहुस्तरीय, पहला दिया गया विद्यार्थियों से सहयोग की मांग करना। दूसरा दिया गया कक्षा में विद्यार्थी संख्या 30 से अधिक होना। तो यहां पर भी कहीं पर भी मल्टी लेवल की बात नहीं की जा रही है, इसमें भी कहीं पर भी मल्टी लेवल की बात नहीं की गई है। मल्टी लेवल तब होगा जब एक लेवल बच्चे का अलग है, दूसरा लेवल अलग है, तीसरा लेवल अलग है, यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस की जहां पर बात आएगी वहां पर मल्टी लेवल की बात आएगी, यानी बहुस्तरीय बात आएगी। यहां पर कहीं भी इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात नहीं की गई थी पहले और दूसरे विकल्प में। चौथा देखिए, समुचित अध्यापन सामग्री हेतु टीएलएम की व्यवस्था करना, तो ये भी इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात नहीं कर रहा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर 3 देखिए, विभिन्न श्रेणी वाले विभिन्न स्तरों के विद्यार्थियों की अधिगम आवश्यकताओं को एक साथ पूरा करना, addressing the learning needs of different level students of different grades simultaneously, यानी कि प्रत्येक बच्चे का लेवल अलग है, प्रत्येक बच्चा इंडिविजुअल डिफरेंसेज रखता है, यहां पर इसकी बात की गई है। आप लोग समावेशी कक्षा में पढ़े होंगे कि समावेशी कक्षा का नियम ही ये कहता है कि बच्चा चाहे किसी भी शारीरिक अक्षमता से क्यों ना जूझ रहा हो, किसी भी शारीरिक अक्षमता के साथ साथ किसी भी अधिगम विकार से क्यों ना जूझ रहा हो, कितना भी प्रतिभाशाली क्यों ना हो, कितना भी कमजोर क्यों ना हो, यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेज होने के बावजूद भी सभी को एक साथ लेकर के चलना है, वही विकल्प 3 में दिया गया है। और इस वजह से ये बहुस्तरीय स्थिति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विषय यही हो जाएगा। विकल्प नंबर 3 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक बच्चा अपनी मनपसंद किताब लेता है, वह प्रायः चित्रों का सुराग के रूप में उपयोग कर इसकी कहानी को फिर से कहता है। फिर से कहानी को कहने की बात की जा रही है। वह किस प्रक्रिया, चरण, अवयव को दर्शाता है या दर्शाती है, हमसे पूछा जा रहा है। तो कहानी को फिर से कहने की बात की जा रही है। फिर से जब कहानी कहा जाता है तो वो आख्यान होता है और अंग्रेजी में इसे नैरेटिव कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कोई शिक्षक बहुत प्रभावी हो सकता है यदि, यानी कि शिक्षक प्रभावशाली कैसे हो सकता है वो हमसे पूछा जा रहा है। चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि उसके विद्यार्थी उच्च अंक प्राप्त करते हों, तो केवल नंबर से बच्चे की योग्यता नहीं नापी जा सकती। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि बच्चा रट करके नंबर पाया हो, तो केवल नंबर के आधार पर किसी की योग्यता को हम लोग नहीं नाप सकते। इसलिए अगर बच्चे अच्छा नंबर पा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि टीचर प्रभावशाली है। ये भी हो सकता है कि बच्चे चीज़ों को रट रहे हैं, इस वजह से ज़्यादा नंबर पा रहे हैं। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, वह विद्यार्थियों को प्रवीणता में सहायता करे। प्रवीणता यानी कि मास्टरी लर्निंग की बात की जा रही है। ये पेपर प्राइमरी स्तर का है, पेपर 1 to 5 बच्चों के लिए है। तो प्राइमरी स्तर के बच्चों से किसी भी कॉन्सेप्ट में मास्टरी की बात नहीं की जाती है, बच्चों को इंट्रोडक्शन लेवल पर केवल बताया जाता है प्राइमरी में। ठीक है, तो ये इस वजह से ये भी विकल्प निगेटिव हो गया। दूसरा देखिए, वह विद्यार्थियों की प्रश्न पूछने में सहायता करे। तो केवल प्रश्न पूछने में सहायता करे, ये तो बच्चे में अगर जिज्ञासा होगी तो जाहिर सी बात है बच्चा प्रश्न पूछेगा ही पूछेगा, यानी बच्चे में उत्सुकता पैदा करना है। ये अगर बच्चे में पैदा कर दिया जाए उत्सुकता, क्यूरियोसिटी पैदा कर दिया जाए, तो निश्चित तौर पर नए नए चीज़ों को जानने के लिए वो उत्सुक होगा और उसके समाधान के लिए वो प्रश्नों को पूछ रहा होगा। केवल प्रश्न संकुचित है, एक ही विकल्प बच्चा ऑप्शन नंबर 1 देखिए, वह अच्छी शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग करे, यही सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है। अच्छी शिक्षण सहायक सामग्री, देखिए इसको क्या बोला गया है, Uses good instructional aid. Instructional aid की बात की गई है, यानी जिस तरीके से बच्चे को इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है। देखिए आज हम लोग समावेशी कक्षा की बात करते हैं जिसमें प्रत्येक बच्चे के लिए इंस्ट्रक्शन अलग अलग आवश्यकता है। जैसे कोई सुन नहीं सकता है तो उसको मौखिक तौर पर इंस्ट्रक्शन नहीं दिया जा सकता है, उसको विजुअल क्लिप्स दिखा करके ही इंस्ट्रक्शन दिए जा सकते हैं, या फिर एक तरीके से ब्लैक बोर्ड पर लिख करके, कुछ लिख करके इंस्ट्रक्शन उसको दिया जा सकता है। कोई बच्चा देख नहीं सकता है तो उसको लिख करके नहीं दिया जा सकता, बल्कि उसको मौखिक तौर पर देना होगा। इसी प्रकार से प्रत्येक बच्चे के लिए इंस्ट्रक्शन का माध्यम अलग अलग होगा। इसी वजह से ये सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा कि कोई टीचर तभी प्रभावशाली होगा जब वो अलग अलग गुड्स इंस्ट्रक्शनल एड यूज कर रहा होगा। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। और देखिए जब बच्चे के लिए अलग अलग शिक्षण सहायक सामग्री बच्चों को दिखाई जाएगी तो निश्चित तौर पर बच्चे उसमें रुचि लेंगे और रुचि की वजह से उसमें नई नई चीज़ों को जानने के बारे में उत्सुकता जन्म लेगी और उत्सुकता की वजह से बच्चे प्रश्न भी पूछ रहे होंगे। तो ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, सामाजिक परिपक्वता के गुण को सर्वाधिक उपयुक्त ढंग से निम्न प्रकार वर्णन किया जा सकता है। सामाजिक परिपक्वता यानी सोशल तौर पर मैच्योरनेस की बात की जा रही है, मैच्योर्ड पर्सन की बात की जा रही है। देखिए मैच्योरिटी की बात की जा रही है, सोशल मैच्योरिटी की, ठीक है। बोला जा रहा है कि social maturity is best characterised by, देखिए सोशल मैच्योरिटी का मतलब ये होता है कि हमारी जो आवश्यकता है और समाज की जो आवश्यकता है दोनों के बीच में एक समन्वय होना चाहिए। जैसे कि समाज हमसे कुछ अपेक्षा रखता है, जैसे कि हम लोग जिस भी मोहल्ले में रहते हैं, जिस भी राज्य में रहते हैं, जिस भी देश में रहते हैं, तो प्रत्येक मोहल्ले के प्रति, प्रत्येक राज्य के प्रति और प्रत्येक देश के प्रति हमारी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। ये समाज हमसे अपेक्षा करता है, ठीक है। और साथ ही साथ हमारी भी कुछ आवश्यकता है जिसको समाज के माध्यम से पूरा किया जाता है। तो इन दोनों के बीच में समन्वय होना चाहिए, तभी सोशल मैच्योरिटी आती है, ठीक है। तो दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर 4 में इसी की बात की गई है, व्यक्तिगत आवश्यकताओं तथा प्रयोजनों का सामाजिक आवश्यकताओं और उद्देश्यों से उच्च समन्वय, इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, नीचे दो सेट दिए गए हैं। सेट 1 में पियाजे मॉडल के संज्ञानात्मक विकास को दर्शाया गया है तथा सेट 2 में उससे संबंधित विशेषताओं को दर्शाया गया है। उत्तर हेतु सही कूट का चयन कीजिए। तो देखिए पहला दिया गया संवेदी प्रेरक, जिसे सेंसरी मोटर कहते हैं। तो संवेदी प्रेरक में कौन सी प्रॉपर्टीज विकसित होती है वो हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिए इसमें क्या होता है, वस्तु स्थायित्व की प्रॉपर्टी आ जाती है। वस्तु स्थायित्व क्या होता है, इसे अंग्रेजी में ऑब्जेक्ट परमानेंस कहते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, देखिए बच्चा जब छोटा रहता है तो उस समय मान लीजिए उसका खिलौना, वो बेड पर खेल रहा है और बेड से खिलौना नीचे गिर गया, तो भले ही उसके आंख से वो खिलौना उसके आंख के सामने नहीं है, वो खिलौना को देख नहीं पा रहा है, बावजूद इसके वो समझ रहा होता है कि भले ही वो खिलौना मुझे दिख नहीं रहा है लेकिन खिलौने का अस्तित्व अभी भी है। इसे ही वस्तु स्थायित्व बोलते हैं। और वो कहीं ना कहीं बेड के नीचे गिरा है और इसलिए वो जोर जोर से रोने लगता है ताकि कोई आ करके उसका खिलौना उठा करके दे दे। इसे हम लोग वस्तु स्थायित्व कहते हैं। यानी वस्तु ना होने के बावजूद, यानी कि वस्तु आंखों से ओझल होने के बावजूद भी उसका स्थायित्व बना है, ये बच्चे को समझ में आ जाता है, इसे ही वस्तु स्थायित्व कहते हैं। तो ये सेंसरी मोटर में आ जाता है, सेंसरी मोटर जिसकी आयु 0 से 2 साल होती है, ठीक है। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जिसका आयु 2 से 7 साल होता है। तो देखिए इसमें क्या होता है, इसमें अहम केंद्रिता यानी कि ईगोसेंट्रिज्म आ जाता है। ईगोसेंट्रिज्म में क्या होता है, बच्चे स्वयं से बातें करते हैं। जीन पियाजे ने जो अपना प्रयोग किया था, कई बच्चों को एक कमरे में उन्होंने रख दिया और वो उसमें से देख रहे थे कि आखिर सभी बच्चे कर क्या रहे हैं। तो उन्होंने ये देख करके आश्चर्यचकित हो गए वो कि प्रत्येक बच्चा अपने आप से केवल बात कर रहा है, ग्रुप में रहने के बावजूद भी बच्चा अपने आप से बात कर रहा है। तो ये एक ऐसा एज ग्रुप है 2 से 7 साल, यानी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, प्री ऑपरेशनल स्टेज, जिसमें बच्चे स्वयं से बात करते हैं, जिसे उन्होंने अहम केंद्रवाद कहा था। तो ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा बी का। तीसरा देखिए मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जिसे कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें विपर्ययी चिंतन, जिसे रिवर्सिबल थिंकिंग कहते हैं, ये आ जाता है। रिवर्सिबल थिंकिंग का मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे कि मान लीजिए एक यहां पर मैं इमेज बना रहा हूं त्रिभुज। अब बच्चे से मैं बोलूंगा बेटा ये क्या है, तो वो बोलेगा त्रिभुज है। अब अगर मैं बीच से यहां से लाइन खींच दूं तो अब बच्चे से पूछा जाएगा कि कितना त्रिभुज है, तो वो बोलेगा कि अब इसमें 2 त्रिभुज है। अब अगर बच्चे से मैं पूछूं कि पहला वाला त्रिभुज क्या हो गया, तो अगर वो बता लेता है कि अगर इस वाले लाइन को मैं हटा दूं, देखिए इस वाले लाइन को मैं हटाता हूं तो पहले वाले त्रिभुज पर हम लोग पहुंच जाएंगे। यानी कि एक पॉइंट से आगे निकल जाने के बाद पुराने वाले पॉइंट पर वापस आने को ही रिवर्सिबल थिंकिंग कहते हैं। तो ये 7 से 11 साल जो कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का एज ग्रुप है उसमें बच्चे में आ जाता है। ठीक है, तो रिवर्सिबल थिंकिंग इसमें हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। चौथा देखिए फॉर्मर ऑपरेशनल स्टेज, जिसे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या फिर आकारिक संक्रियात्मक कहते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, देखिए इसमें होता है निगमनात्मक चिंतन, यानी कि निगमनात्मक डिडक्टिव थिंकिंग आ जाती है, यानी बच्चे अब नियमों के बारे में चिंतन करने लगते हैं। जो नियम होते हैं मैथमेटिक्स में या फिर जो कुछ भी नियमों के बारे में बच्चे समझने लगते हैं। तो ये हो जाएगा डी का चौथा। तो हमारा विकल्प क्या बना, देखिए हमारा विकल्प बना, देखिए ए का 2, बी का 3, सी का 1 और डी का 4। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा विकास में आनुवांशिकता के प्रभाव का सर्वाधिक उपयुक्त वर्णन करता है। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। देखिए आनुवांशिकता क्या होता है कि जो बच्चे का विकास होगा उसका अपर लिमिट और लोअर लिमिट तय कर देता है। अपर लिमिट और लोअर लिमिट का मतलब क्या हुआ, देखिए आनुवांशिकता जैसे मान लीजिए आपके माता पिता की जो हाइट होगी, जैसे आपके पिता की हाइट बहुत ज़्यादा है और उसके रिस्पेक्ट में, उनके रिस्पेक्ट में आपके माता की हाइट कम है, तो उस कंडीशन में क्या हो गया, आपका अपर लिमिट तय हो गया कि आपके पिता के हाइट के प्लस माइनस थोड़ा सा एग्जैक्ट उतने के आसपास, मतलब कि थोड़ा सा आपके पिता के ऊपर या थोड़ा सा नीचे आपकी हाइट हो सकती है, यानी ये अपर लिमिट हो गया आपके पिता के हाइट के बराबर। और लोअर लिमिट क्या हो गया, अगर आपके माता की हाइट रिस्पेक्टिवली बहुत कम है तो लोअर लिमिट हो गया आपके माता के हाइट के बराबर। अब देखिए बच्चे का हाइट उसकी माता और उसके पिता के हाइट के बीच में हो सकती है, लेकिन अगर इन्वायरमेंट की बात करें, क्योंकि केवल हेरिडिटी जो होती है केवल आनुवांशिकता ही प्रभावित नहीं करती है, बल्कि बच्चे के वातावरण का भी पूरा प्रभाव पड़ता है बच्चे के विकास पर। तो अब मान लीजिए बच्चा जिम करने लगा, बहुत शारीरिक क्रिया करने लगा, तो हो सकता है कि उसका प्रभाव प्रभाव निश्चित तौर पर देखने को मिलेगा और उसका जो हाइट होगा वो ये तय करेगा। देखिए, अपर और लोअर लिमिट तो तय करता है आनुवांशिकता, और बीच में कहां पर उसकी हाइट लाई करेगी ये तय करता है उसका इन्वायरमेंट। यानी कि जितना वो मेहनत करेगा, जितना लटकेगा, जितना शारीरिक परिश्रम करेगा, उसी हिसाब से उसका शरीर की बनावट होगी, उसकी हाइट हो सकती है। यानी कि बीच में कहां पर उसका हाइट लाई करेगा ये कौन तय कर रहा है, ये इन्वायरमेंट तय कर रहा है। प्रश्न हमसे हेरिडिटी के बारे में पूछा गया था, यानी आनुवांशिकता क्या करती है। तो आनुवांशिकता देखिए यह इस बात को तय करती है कि हम कहां तक जा सकते हैं, यानी कि अपर लिमिट की बात की जा रही है, हम कहां तक जा सकते हैं, अपर लिमिट की बात की जा रही है। तो ये कौन तय करता है, ये हेरिडिटी तय करता है। प्रश्न में यही हमसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा विकास के आनुवांशिकता के प्रभाव का सर्वाधिक उपयुक्त वर्णन करता है। तो विकल्प नंबर 2 यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से किसके द्वारा अधिगम अंतराल की पहचान तथा इसका निराकरण किया जाता है। ध्यान से समझिएगा, इंग्लिश में एक बार देख लीजिए, identification of learning gaps of children and plugging them is done through. देखिए यहाँ पर जो बच्चे का अधिगम अंतराल है यानी लर्निंग गैप है, उसको पहचानने की भी बात की गई है और साथ ही साथ उसका निराकरण करने की भी बात की गई है। अगर ये केवल पहचानने तक सीमित होता तो डायग्नोस्टिक टेस्ट होता, लेकिन पहचान करके फिर उसका निराकरण भी किया जा रहा है, तो ये रेमेडियल टीचिंग से संबंधित है। रेमेडियल टीचिंग देखिए ऑप्शन नंबर 3 में बात की गई है, क्योंकि बच्चे का समस्या को पहचान करके उसको फिर से अधिगम कराया जाता है, तो ये रेमेडियल टीचिंग हो जाएगा और इसी को हिंदी में उपचारी अध्यापन बोलते हैं। विकल्प नंबर 3 इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आपने कक्षा 5 के गणित के विद्यार्थियों की परीक्षा आयोजित की, उसमें अधिकांश विद्यार्थी उत्तीर्ण नहीं हो पाए। आपको दूसरी परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र तैयार करना है तथा परीक्षा लेनी है, आप कौन सी परीक्षा लेना पसंद करेंगे? ध्यान से समझिएगा, पहली बार जब आपने एज ए टीचर परीक्षा लिया तो उसमें अधिकांश बच्चे उत्तीर्ण नहीं हो पाए, यानी असफल हो गए, यानी कुछ ना कुछ उनके कारण होगा असफल होने का, और वो भी अधिकांश बोला गया, यानी मेजॉरिटी बच्चे असफल हो रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपने पहली बार पढ़ाया था वो बच्चों को, मेजॉरिटी बच्चों को समझ में नहीं आया है, यानी आपके शिक्षण विधि में कमी थी। इस वजह से पहले तो हमें बच्चे का डायग्नोस्टिक टेस्ट करना होगा, ये जानने के लिए कि आखिर बच्चे को समस्या क्यों आ रही है, बच्चे असफल क्यों हो रहे हैं, बच्चे पास क्यों नहीं हो पा रहे हैं, जो शिक्षण विधि आपने पढ़ाई थी क्या उसमें कमी थी या फिर कोई और समस्या है। तो पहले उस समस्या को पहचानना होगा और उस समस्या को पहचानने के लिए जो टेस्ट किया जाता है उसे हम लोग डायग्नोस्टिक टेस्ट कहते हैं और उसी को हिंदी में नैदानिक परीक्षण कहते हैं। विकल्प नंबर 3 डायग्नोस्टिक टेस्ट इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रतीकात्मक उद्दीपन के प्रति संवेदी अनुक्रिया निम्न में से किसका परिणाम है? यानी कि emotional response to symbolic stimuli is primary the result of. तो ये किसका है? ये है इंक्रीज्ड सेंसरी परसेप्शन का। ऑप्शन नंबर 4 देखिए, वर्धित इंद्रिय बोध इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सामान्यीकृत विचार तथा विशेषताएं जो एक पुरुष तथा महिला में होनी चाहिए निम्न में से क्या है? यानी कि a generalized view and characteristics that ought to Ought to be processed by women and men constitutes, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा जेंडर भूमिका, यानी कि जेंडर रोल्स। इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा जेंडर भूमिका। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल सटीक जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया है, किसी विद्यार्थी की अनुचित अनुक्रिया को निपटाने का उत्तम तरीका है, यानी बच्चे ने कुछ गलत उत्तर दिया तो एज ए टीचर आप क्या करेंगे, ये हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि विद्यार्थी को पुनः विषय वस्तु के बारे में विस्तार से समझाना। ये बात तो बिल्कुल ठीक है, बच्चे को विषय वस्तु के बारे में फिर से समझाएंगे, लेकिन एज ए टीचर हम उसका फिर से फीडबैक भी तो लेंगे कि अब बच्चे को कॉन्सेप्ट समझ में आया या नहीं। हो सकता है कि देखिए कक्षा में 50 बच्चे हैं, 50 बच्चे में से 40 बच्चे को पहली बार में कॉन्सेप्ट समझ में ना आया हो, और जब दोबारा आपने पुनः उस विषय वस्तु को पढ़ाया तो अब इन 40 में से कितने बच्चों को समझ में आया ये कैसे पता चलेगा? जब आप फिर से उसका उत्तर पूछेंगे, उस प्रश्न का जवाब पूछेंगे और कितने बच्चों ने जवाब दिया है और कितने ने नहीं दिया है, तभी हम क्लियर बता पाएंगे कि हमने जो पुराना कॉन्सेप्ट को फिर से पढ़ाया है उसमें एज ए टीचर हम कितना सफल हो पाए हैं। तो यहाँ पर बच्चों से कोई फीडबैक नहीं लिया गया है। पहले विकल्प में देखिए केवल बच्चों को पढ़ा करके और छोड़ दिया गया, केवल पढ़ा करके समझाने की बात की गई थी, इस वजह से निगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि बच्चों का फीडबैक भी लेना इंपॉर्टेंट है। हमें फीडबैक चाहिए कि हमने जो दोबारा पढ़ाया वो बच्चों को समझ में आया या नहीं, और ये कैसे समझ पाएंगे, कैसे हमें फीडबैक मिलेगा? बच्चों से प्रश्न पूछेंगे, जब उसका बच्चे जवाब दे पाएंगे तब हमें फीडबैक मिलेगा कि हाँ अब बच्चा समझ चुका है। यहाँ पर फीडबैक नहीं लिया गया, इस वजह से निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, विद्यार्थी को यह बताना कि उसका गलत उत्तर गलत है, तो केवल बताने मात्र से काम नहीं चलेगा, क्या गलत है और कैसे उसको सही किया जा सकता है, ये एज ए टीचर हमारी जिम्मेदारी होनी चाहिए। यानी बच्चे को हमें भी फीडबैक देना है कि आपका उत्तर गलत तो है, लेकिन सही कॉन्सेप्ट भी बताना है, केवल गलत बता करके काम नहीं चलेगा। इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, तीसरा देखिए, दूसरे विद्यार्थियों से सही उत्तर बताने के लिए कहना, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। कैसे? केवल सहपाठी जो होते हैं उनका जो मानसिक स्तर है वो भी उस बच्चे के मानसिक स्तर के बराबर है। हो सकता है कि अगला जो उसका सहपाठी है वो भी सही उत्तर ना जानता हो, तो एज ए टीचर आपकी जिम्मेदारी है कि अगर बच्चा कॉन्सेप्ट नहीं समझ पा रहा और अगर मान लीजिए कक्षा में मेजॉरिटी बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप दूसरे से नहीं कह सकते कि आप उससे पूछिए, आपको समझाना होगा। इस वजह से ये निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर 4 देखिए, व्याख्या करना तथा उत्तर देने के लिए दूसरा अवसर प्रदान करना। देखिए अब यहां पर व्याख्या किया गया, एक्सप्लेन किया गया, यानी कि ये एक तरीके से बच्चे को फिर से कॉन्सेप्ट पढ़ाने के सेंस में है, इस वजह से यहां पर व्याख्या किया गया और फिर से उसको दूसरा अवसर दिया गया है उत्तर बताने के लिए। तो यहां पर हमें फीडबैक मिलेगा कि जब दूसरी बार बच्चा उत्तर बताएगा तो वो सही बता रहा है या गलत बता रहा है, इससे हमें फीडबैक ले सकते हैं हम लोग कि एज ए टीचर हमने जो दोबारा पढ़ाया वो बच्चों को समझ में आया है अथवा नहीं। तो ये ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा, यही इसका सटीक जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, सूक्ष्म अध्यापन जिसे इंग्लिश में माइक्रो टीचिंग कहते हैं, एक तकनीक है जिसका उपयोग किया जाता है। तो माइक्रो टीचिंग का उपयोग क्यों किया जाता है? तो एज ए टीचर हमारे अंदर विभिन्न प्रकार के जो शिक्षण के कौशल होते हैं वो विकसित करने के लिए एक प्रतीकात्मक कक्षा होती है जिसमें कम बच्चे होते हैं और उसमें जो विभिन्न प्रकार के शिक्षण के कौशल होते हैं वो हमारे अंदर आ जाए, उसके लिए हम लोग प्रैक्टिस कर रहे होते हैं एज ए टीचर। तो ऑप्शन नंबर 3 में देखिए, विशिष्ट अध्यापन कौशल में शिक्षक की तैयारी हेतु, विकल्प नंबर 3 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों KVS PRT 2018 के पेडागॉजी यानी कि शिक्षण शास्त्र के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन आपने देखा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप KVS PRT 2018 के संपूर्ण पेपर के कंप्लीट सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।